नमसकर दोस्तों आज किज वीडियो में हम देखेंगे कि नाहों तो उस केलिकुलाई के लिए मतलब केडिनी में या फिर उरेटर ने कि नहीं वह देखने के लिए एकसरे करते हैं उसके बाद अगर पेशन को कोई परफोरेशन हो मतलब आथ फट गई हो तो वह कंडिशन में स्टेंडिंग पॉजिशन में अब्डोमिनल एकसरे किया रहत है ताकि हमें निमो पेडिटोनियम पता चले और तीसरा कंडिशन यह है कि इंटेस्टेनर उपसरेक्शन मतलब आथ में कहीं पर भी उपसरेक्शन हो या फिर वह आथ फूल गई हो देखने के लिए भी अब्डो में इसदो छोटे बच्चों में कभी कोई पेशन ड Chang三 का निगल गया है तो वो जो सिंगा निगला है वह कहां पर है मत्व कॉन सी पोडिशन में कहां पर पहुंचा है वो देखने के लिए भी एकसरे हैं और रेर कंडिशन में जो भी स्मग्लर स्लों होते हैं वह कभी--श क में या फिर कोलोर में कुछ ड्रग्स शुपा के आता है तो उनको भी ढूटने के लिए कभी एब्डोमिनल एक्सरे करते हैं तो एब्डोमिनल एक्सरे जो होता है वो जनरली अगर पुसिबल हो तो यह हमारा लेफ्ट डॉम उफ डायाफरम के नीचे यह जो ब्लेक सा दिख रहा है वो एर बबल है जो गेस्टिक एर बबल बोलते है और वो नॉर्मल होता है लेकिन अगर यही चीज हमें ऐसे थीन स्ट्रीप में मतलब एससी पतली सी लाइन हमें एर बबल वाली या फिर एसस लेकिन यही बैब अगर सरजरेके बाद कुस दिनों तक दिखता है तो वो फिर नोर्मल है क्योंकि सरजरी बाद जनरली हमारे डॉत Бडल होती है तो वो नॉर्मल है उस कंडिशन नों गभरहनी कि ज़रुद नहीं है लेकिन अगर कोई सरजरी ना की हो और फिर भी हमें राइट सेड होता है यह यह लीवर का एरिया होता है यहां पर राइट लोब ओफ लीवर होता है और यहां पर लेफ लोब ओफ लीवर होता है तो यह लीवर राइट सेड और मीड लाइन में होता है यहां पर हमारा यहाँ पर हमारा स्टमाख होता है और यह स्टमाख left से होके towards right side मतलब right side जाता है डियोडिनम में यहाँ पर जो होता है वो होता है spleen spleen एक lymphoid tissue lymphoid reticular system में आता है और वो स्प्लीन जो भी हमारे सेरीज में जो भी कचरा या फिर जो भी खराब जो भी सेल्स होते है या फिर इंफेक्शन के जो कोई भी मतलब या फिर टूमर के भी कोई भी सेल्स होते है उसको मारने के लिए वो काम आता है उसके बाद जो भी हमारी kidneys होती है वो यहां पर होती है यहां पर right kidney होती है और यहां पर left kidney होती है यहां पर urinary bladder होता है और इन दोनों को connect करते हुए यह right ureter होता है और यह left ureter होता है जब भी kidney में या फिर generally ureter में कोई stone होता है तो उसकी वरे से hydronephrosis होता है जिसको हम बोल से करते हैं कि उस साइड यूरेटर में या फिर किद्नी में कहीं पर भी stifforn हो सकता है कि कि यह जो हमें दिख रही है यह बड़ी आत पाइट में होती है मैं लिए जो बहुत आइपा जो द्धायमेटर होता है और जो चोटी आत में होती है उसका दायमेटर कम होता है यह जो अमें दिख रहा है बहुत चोटे चोटे जो भी air फोका है यह चोटी आध में एक साथ पढ़ी रहती है यह यह फोका है जो जनलि-पेलविक स्मॉल-ब Anybodyus होती है उसके अंदर यह आर है वो हमें दिख रहा है जो चोटी आध जो होती है वो जनलि skill मतलब चोटी आयत को हम देखने जाए तो यहां से चालू होके यह फिर जेजुनम होता है यह फिर जेजुनम और यह इलियम होता है और फिर यहां से आके बड़ी आथ चालू होती है बड़ी आथ जो चालू होती है यहां से यह सीकम होता है फिर एसेंडिंग कोलोन फिर इधर होता है descending colon फिर यह होता है sigmode colon और फिर यहां से rectum तो यह बढ़ियात होती है वो peripheral part में होती है और छोटीयात होती है वो central abdomen में होती है generally कभी भी हमें जो भी abdominal x-ray देखते है उसमें कोई major air fluid नहीं होता है air fluid का मतलब होता है कि यह जो हमें देखता है इसको air fluid level बोलते है अधर solid हो या liquid हो और उसको उपर चोटा सा air का bubble दिखता है तो यह नोर्मल है लेकिन अगर ऐसे ही air fluid level हमें पूरे abdomen में ज्यादा दिखने लगे तो उसका मतलब यह है कि हमारे सरीर में कोई intestinal obstruction है मतलब कहीं पर भी आहत में हमें obstruction के चिंदिस है जो भी हम खाना खा रहे वह आगे पास नहीं हो पर रहे है अधर में जो भी बोंस दिखते है वह जनरली number vertebra होती है यह जो है यह number vertebra होती है number vertebra total पांच number में होती है और हमें lower ribs mid और lower ribs दिखते है फिर यह bilateral pelvic bone होते है यह right pelvic bone है यह left pelvic bone है और इन दोनों को और number vertebra को connect करते होए बीच में जो होता है वो होता है सेक्रम यह सेक्रम का पाड़ है जिसको tail bone भी बोलते है तो यहां पर सेक्रम होता है और यह जो दोनों bone है यह femur है यह right femur है और यह left femur है तो इस तरह से abdominal x-ray अभी CT scan की वज़ा से इसका इंडिकेशन है या use है वो दीरे-दीरे कम होता जा रहा है लेकिन फिर भी इमरेंसी कंडिशन में या फिर हमें कुछ फटावट देखने के लिए नियूमोपेरिटोनिम है या नहीं है या फिर बड़े स्टोन अगर हम सस्पेक कर रहे हो या फिर स्टेंट की पोजिशन चेक करने के लिए अभी भी अब्डूमिनल एक्सरे किया जाता है या फिर पोस्ट ओपरेटिव कंडिशन में भी कोई इंटेस्टन और उप्सरक्शन के चिंदिस नहीं है वह देखने के लिए भी अब्डूमिनल एक्सरे किया जाता है मैं आशा रखता हूं कि यह वीडियो आपको हेल्फुल और